Hello everyone, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy पे। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह आठ बजे मंडे टू सैटरडे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहां पे हम लोग कवर करते हैं इंडिया के लीडिंग करंट अफेयर। सुबह पाँच बजे बहुत सारे ई न्यूज़पेपर आते हैं जैसे कि the Hindu, Indian Express, Financial Express, Jansatta, TOI, ये सारे न्यूज़पेपर तीन घंटे में पढ़ने के बाद, इनमें से इंपॉर्टेंट कंटेंट बनाने के बाद ये सेशन है जो कि आप लोगों के लिए बनाया जाता है। डेली के न्यूज़पेपर होते हैं जिसको हम लोग कवर करते हैं। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि आप इसे रेगुलर देखते होंगे। अगर आप न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते, अगर आपको कोई ज़रूरत नहीं है न्यूज़पेपर पढ़ने की, कोई ऑनलाइन बुक्स पढ़ने की, क्योंकि अगर आप इस सेशन को कंटिन्यू कर रहे हैं तो आपको इससे बेस्ट कुछ भी नहीं मिलेगा डेली आपको करंट अफेयर इंप्रोवाइज करने को लेकर। हम ना सिर्फ करंट अफेयर के बारे में, हम हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, हर सेक्टर को जो है वो टच करते हुए चलते हैं ताकि आपके ओवरऑल नॉलेज जो है वो अच्छी होती रहे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। गुड मॉर्निंग एवरीवन। ठीक है, तो जैसे कि आप सभी को मालूम है, आज है <coughs> ट्वेंटी <coughs> आई एम सॉरी, आज है ट्वेंटी ऑफ जनवरी। तो ट्वेंटी जनवरी के सारे न्यूज़पेपर है जो कि हम लोग कवर करेंगे। सबसे पहले अगर आप इनमें से किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको ये सेशन जो है वो रेगुलर देखना चाहिए, आपके बहुत काम आएगा। ठीक है, सबसे पहले प्रीवियस डे के क्वेश्चन देखेंगे, आज के कोट ऑफ द डे, सारे के सारे न्यूज़पेपर, इतिहास में क्या हुआ, एक फन फैक्ट, पांच वोकैबुलरी द हिंदू के, और साथ में आज के क्विज है जो कि हम लोग कवर करेंगे। कल के क्वेश्चन देख लेते हैं। कल मैंने आपसे <coughs> पूछा था न्यू एईपीसी के चेयरमैन किसको अपॉइंट किया गया है। ओके, तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, नरेंद्र। ये आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आईएलओ के द्वारा <coughs> प्रोजेक्ट किया गया है कितनी ग्लोबल अनएम्प्लॉयमेंट 2022 के अंदर। तो ये जो घोषणा करी गई है वो कितनी 207 मिलियन की करी गई है, 20 करोड़ लोग अनएम्प्लॉयमेंट है जो कि बताया गया है। नेक्स्ट है, best FIFA men player award 2021 का किसको मिला है, ये है रॉबर्ट लेवांडोव्स्की। <coughs> ये कहाँ के हैं, ये पोलैंड टीम के कैप्टन है और बायर्न म्यूनिख की टीम से खेलते हैं क्लब क्रिकेट के अंदर, क्लब फुटबॉल के अंदर। ठीक है, लेवांडोव्स्की। आगे बात करते हैं एसलैंड को लेकर। एसलैंड ने दोस्तों अभी recently Sydney tennis classic tournament जीता है और ये रशिया से बिलोंग है जो कि करते हैं। नेक्स्ट है जो कि है इंडिया का first BHEL build coal to methanol plant जो है पायलट प्रोजेक्ट, ये कहाँ पे, हैदराबाद में चलाया गया है। तो बी आपका सही आंसर होगा। ठीक है गाइस, इसके अलावा अगर आपको इंडिया में SSC, bank, वन सीडीएस हो गया, आपका Defence का एग्जाम हो गया, कोई पुलिस का एग्जाम है, वन डे एग्जाम अगर आपको प्रिपरेशन करनी है तो आप इस बैच से कर सकते हैं जो कि ssc में स्टार्ट हुआ है। ठीक है, ssc के अंदर साइंस, स्टैटिक जीके, मैथ, रीजनिंग, ये सारी क्लासेस स्टार्ट हुई है।
इसके अलावा बाकी सारे एजुकेटर्स की भी क्लासेस अभी रिसेंटली ही लॉन्च हुई है, तो सबके कोर्सेज आपको अवेलेबल हैं। ये आपको कुछ बेनिफिट्स हैं, वीकली टेस्ट होते हैं, डाउट क्लियरिंग सेशन होते हैं, नोट्स मिलते हैं आपको, पीडीएफ सब कुछ आपको अवेलेबल होती है। आपको रेफरल कोड लगाना होता है बी एच यू टेन या फिर भुवनेश टेन, आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाता है। और आपको लेटेस्ट ऑफर जो भी है वो सब मिल जाते हैं। UPSC, PCS, Defence, Banking, SSC किसी भी एग्जाम में आपको ऐप डाउनलोड करनी होती है, मोबाइल नंबर डालना होता है, गोल सेलेक्ट करना होता है। यहाँ पे आपका गोल कोई, कोई सा भी हो सकता है, यूपीएससी हो, चाहे सीए हो, सीएटी हो, यूजीसी हो, कैट हो, चाहे कोई सा भी एग्जाम हो। प्लस में जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन में बारह या चौबीस मंथ और नीचे की तरफ बी एच यू टेन आपको लगाना है, ठीक है। एक बच्चे की एजुकेशन भी आप स्पॉन्सर कर सकते हैं smile for all society dot O R G की वेबसाइट पे जाके। देखो, अगर आपका कोई फ्रेंड है, अगर आपका कोई ब्रदर है जिससे आप बात करते हो, किसी को बता सकते हो कि एक बच्चे की एजुकेशन आपको स्पॉन्सर करनी चाहिए, तो कोशिश करिएगा। बहुत सारे बच्चे जो कि वेट कर रहे हैं, अभी उनके पास शिक्षा का कोई जो है सोर्स नहीं है, तो अगर आप स्पॉन्सर चाइल्ड एजुकेशन पे जाके जो है उनसे को जो है वो हेल्प कर सकते हैं एक बच्चे की एजुकेशन दिलाने में। उनका अकाउंट यहाँ पे बन जाएगा, फिर my account में जाके उनको उस बच्चे की पूरी डिटेल, रिसीट, उनकी अटेंडेंस सब कुछ मिलती रहेगी। आप वॉलंटियर भी बन सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं आज की कोट ऑफ द डे पे। A year from now you may wish you had started today. तो हमेशा ऐसा ही होता है कि हम लोग एक साल गुजरने के बाद में सोचते हैं कि यार काश ये चीज़ मैं पिछले साल स्टार्ट कर देता, काश ये चीज़ मैं उस टाइम पे कर लेता, है ना। तो इस काश वाली को जो है दोस्तों चीज़ों को हमेशा कट डाउन करने की कोशिश करो। जो आपको करना है, जो पढ़ना है, जितनी मेहनत करनी है अभी से स्टार्ट करो, अपने कोर्स को ख़त्म करो, प्रीवियस ईयर के पेपर एक्सपेक्टेड क्वेश्चन लगाओ, बेस्ट से बेस्ट जो है क्वेश्चन जितने भी लग सकते हैं, है ना, वो निकाल के अपनी प्रैक्टिस मजबूत करो। इसी तरीके से ही आपका सिलेक्शन होगा। जो भी आपको करना है, काश का लाइफ में कभी मत रखो फैक्टर, है ना, काश ये कर लेता, काश वो कर लेता। आप बहुत कुछ अच्छा कर लोगे लाइफ के अंदर, लेकिन ये काश मत रखो। आपको प्रिपरेशन करनी है करो, आपको एंटरप्रेन्योरशिप करनी है करो, ठीक है, अपना बेस्ट जो, जो भी फील्ड के अंदर आप काम करना चाहते हो, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आप एक साल बाद ये नहीं सोचोगे कि काश वो मैं पढ़ाई पिछले साल से स्टार्ट कर देता। चलिए आगे बात करते हैं, आज के द हिंदू की बात करते हैं। सबसे पहले कोविड डेथ को लेकर दोस्तों सुप्रीम कोर्ट स्ट्रिक्ट हो गया है, क्योंकि बहुत सारे राज्यों ने बहुत ही लूकवार्म रेस्पॉन्स है जो कि दिया है। आपको मालूम है पचास हजार रुपए का आ, एक गारंटी है जो कि घोषणा करी गई थी कि अगर कोई किसी की भी कोविड की वजह से डेथ होती तो पचास हजार रुपए जो है उनकी फैमिली को मुआवजा के तौर पर दिए जाएंगे, बिकॉज स्टेट की इसके अंदर बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी, पूरा स्ट्रक्चर हमारा चरमरा गया था। अब जब ये बात हो गई कि भाई पैसा देना है तो टेक्निकल ग्लिच आ रहे हैं बहुत सारे स्टेट गवर्नमेंट की, सेंट्रल गवर्नमेंट की वेबसाइट्स के ऊपर, तो इन गवर्नमेंट का कहना है कि भाई ग्लिच हो रहे हैं, उसकी वजह से हम अभी तक पे नहीं कर पा रहे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर बहुत ही स्ट्रिक्ट है और सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि ये बहुत ही पथेटिक है देखना कि बहुत ही अनफॉर्चुनेट है कि हमें हर एक स्टेट को कॉल करके बुलाना पड़ रहा है कि आपने क्या किया उस चीज़ का। ये तो खुद की स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज है जो कि होनी चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट का यहाँ पे बिल्कुल सही कहना है, वो यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे श्रीनगर के अंदर दोस्तों बर्फबारी बताई गई है। यहाँ पे एक मुद्दा हो गया है जो कि आईएएस कैडर को लेकर हो गया है। <laughs> इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट किस चीज को लेकर इतना गुत्थम गुत्था हो रही है।
इसके अलावा दोस्तों मुलायम सिंह की डॉटर इन लॉ जो है अर्पणा, उन्होंने बीजेपी ज्वाइन कर ली है। एक्चुअली में मुलायम सिंह जी की जो है पहली जो शादी हुई थी उनके तो बेटे हैं अखिलेश यादव, उनकी 2003 के अंदर पहली वाइफ की उनकी डेथ हो गई थी, लेकिन उससे भी पुराना अफेयर, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर जो है मुलायम सिंह जी का चल रहा था, जिसकी घोषणा 2007 में जाके होती है, वो भी सुप्रीम कोर्ट के इंटरफेयर के बाद में। तो उनके जो बेटे हैं, I don't know, प्रतीक नाम है शायद उनका, तो प्रतीक की जो वाइफ है उनका नाम है यहाँ पे अर्पणा जी। तो अर्पणा जी जो है वो बीजेपी में आ गई है, ठीक है, वो यहाँ पे बताया गया है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे सेंट्रल एजेंसी चन्नी जी का स्टेटमेंट है यहाँ पे दोस्तों जो है, ठीक है, हरियाणा के जो नया लॉ लाया है ना, उससे जॉब और ग्रोथ दोनों को बहुत ज्यादा नुकसान होगा, ऐसा स्टेक होल्डर्स का कहना है, क्योंकि अभी स्टेट बिल्कुल भी प्रिपेयर नहीं है, कंपनीज बिल्कुल भी प्रिपेयर नहीं थी 75% लोकल को जॉब देने को लेकर, उसका रिप्लेसमेंट करना बहुत ही मुश्किल है, ठीक है गाइज। चलिए तो ये वाली बात, तो ये पूरा का पूरा आपका फ्रंट पेज है। यहाँ पे हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वो हम लोग इस मुद्दे के बारे में बात करेंगे, ये सेंट्रल और यूनियन के बीच में आईएएस को लेकर क्या गुत्थम गुत्था हो गया है। तो यूनियन गवर्नमेंट ने दोस्तों प्लान कर रही है कि वो अक्वायर करेगी खुद के लिए, है ना, आईएएस और आईपीएस ओवरराइडिंग पावर से जो कि करेगी। मैं आपको शॉर्ट के अंदर इसको समझा देता हूं। एक्चुअली में जो मुद्दा है ना वो है दोस्तों रूल सिक्स। रूल सिक्स जो है ओके, उसको लेकर है, यहाँ पे चेंजेस करे जा रहे हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, जो कि सारे राज्यों को नोटिफाई भी करवाया गया है। चार अमेंडमेंट है जो कि इसके अंदर प्रपोज करे जा रहे हैं। एक मेजर चेंज क्या है कि स्टेट गवर्नमेंट है ना, आ, स्टेट गवर्नमेंट के पास आपको मालूम है ना यूपीएससी में क्या होता है कि कैडर्स होते हैं ना, इस स्टेट के कैडर का बंदा है, उस स्टेट के कैडर का बंदा है, तो वहीं पर ही उसकी पोस्टिंग है जो कि होती है। तो अगर कल को सेंट्रल गवर्नमेंट की जरूरत पड़ी, सेंट्रल गवर्नमेंट को उस बंदे को बुलाना है सेंट्रल के अंदर, तो स्टेट की परमिशन लेनी पड़ती है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना पड़ता है। तो यहाँ पे पहला तो क्या किया गया है पहले वाले अमेंडमेंट में कि भाई उसको इस चीज की जरूरत नहीं है, स्टेट गवर्नमेंट को उसको भेजना ही पड़ेगा, समझ गए। पहला बदलाव तो ये वाला हो गया। दूसरा बदलाव हो गया, सेंट्रल जो है वो डिसाइड करेगी कि एक्चुअल नंबर ऑफिसर कितने जो है वो स्टेट के अंदर डिप्यूट करने हैं, समझ गए मेरी बात, वो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगी। इसके अलावा दोस्तों और ठीक है, इसके अलावा थर्ड जो प्रपोज अमेंडमेंट है वो ये है, डिसएग्रीमेंट अगर कल को सेंटर और स्टेट के बीच में होता है, अगर किसी भी इनके कैडर को अपॉइंटमेंट को लेकर किसी चीज को लेकर, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में ज्यादा पावर होगी, सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगी इसको, ठीक है। चौथा जो यहाँ पे प्रपोज किया गया है वो है स्पेसिफिक सिचुएशन के अंदर, ठीक है, अगर कोई स्पेसिफिक सिचुएशन में सर्विस उस ऑफिसर की सेंट्रल गवर्नमेंट को जरूरत होगी पब्लिक इंटरेस्ट के अंदर, तो स्टेट क्या करेगा, एक स्पेसिफाइड टाइम के अंदर उसको रिलीज करेगा। तो ये चार यहाँ पे चेंजेस है जो कि किए जा रहे हैं कुल मिला के स्टेट गवर्नमेंट से, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में पावर को ट्रांसफर की बात हो रही है। एक्चुअली के अंदर मुद्दा क्या हुआ था, इस चीज़ की जरूरत क्यों पड़ी, क्योंकि अभी कुछ टाइम पहले बंगाल में जब इलेक्शन थे ना, तो वहाँ के चीफ सेक्रेटरी जो थे वो ऑब्वियस वो, वो जो थे उनको सेंट्रल गवर्नमेंट बुला रही थी, लेकिन उन्होंने भी मना कर दिया कि नहीं मैं तो स्टेट में रहना चाहता हूँ। ओके, ममता बनर्जी ने भी उनको रिलीज करने के लिए मना कर दिया। तो उस टाइम पे स्टेट और सेंटर की टसल बहुत हुई थी उस ऑफिसर को सेंट्रल गवर्नमेंट में बुलाने को लेकर, है ना, क्योंकि कोई कोविड की कोई साइक्लोन की मीटिंग थी जिसके अंदर ममता बनर्जी और चीफ सेक्रेटरीज ने मोदी जी से मुलाकात करने के लिए मना कर दिया था, उस मीटिंग को कैंसिल कर दिया था। तो उसके बाद में ये इश्यूज जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लग गया। तो अब जाके ये मुद्दे रूल है जो कि बदले गए हैं और ये चार रूल है, बाकी सारे राज्य भी इसमें ऑब्जेक्शन कर रहे हैं। इनफैक्ट जो बीजेपी रूल राज्य है वो भी इसके ऊपर ऑब्जेक्शन कर रहे हैं। देखते हैं आने वाले दिनों के अंदर क्या होता है इसको, लेकिन कुछ दिनों बाद ही पता लगेगा। ठीक है गाइज, आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं जो कि पेज नंबर सात। यहाँ पे दोस्तों एस्ट्रॉइड के बारे में बात करी गई है। अभी दोस्तों ये बहुत ही हॉट शॉट मुद्दा है क्योंकि रिसेंटली एक मूवी आई है डोंट लुक अप, देखी क्या किसी ने? डोंट लुक अप एक नेटफ्लिक्स के ऊपर मूवी आई है लियोनार्डो डी कैप्रियो की, जिसके अंदर एक अर्थ के ऊपर एस्ट्रॉइड है जो कि टकराता है। मैंने मूवी देखी नहीं है, लेकिन मुझे जो इन्फॉर्मेशन मिली है उसके हिसाब से बता रहा हूँ कि एक एस्ट्रॉइड अर्थ के ऊपर टकरा रहा होता है और उसको लेकर फिर नासा और बाकी सब है जो कि लोग काम करते हैं। आपको मालूम है रिसेंटली हमने एक मिशन भी किया था नासा ने, मतलब जब तक नासा है तब तक तो उम्मीद है कि हमारी अर्थ को बचाया जा सकता है। तो नासा ने एक डार्ट मिशन है जो कि किया था। डार्ट मिशन में क्या था कि कोई भी एस्ट्रॉइड अगर हमारी तरफ आ रहा है तो हम उसके पाथ को डाइवर्ट कर सकते हैं और हमारी अर्थ को जो है वो बचा सकते हैं। आपको मालूम होगा 66 मिलियन ईयर पहले क्या हुआ था, हमारे जो डायनासोर्स है दोस्तों वो दुनिया से गायब हो गए थे। वो क्यों हो गए थे? क्योंकि एक एस्ट्रॉइड जिसकी टोटल डायमीटर की बात करूं तो कोई 8-10 किलोमीटर लंबा डायमीटर था मतलब उसका एस्ट्रॉइड का, तो वो हमारी अर्थ के ऊपर टकरा गया था। टकराने के बाद में टकराया कहाँ पे था? मैक्सिको वाले कोस्ट पे आके गिरा था। तब जब समुद्र में या जमीन पे इतना बड़ा एस्ट्रॉइड आके टकराता है इतनी स्पीड से, तो बहुत तेजी से लहरें उठती है पानी की और उसके अंदर हमारे पूरे माउंटेन्स जो है वॉल्केनिक इरप्शंस हो गया, उसके बाद में सल्फ्रिक एसिड ओशन में चला गया, पूरा का पूरा एसिडिक हो गया और पूरे के पूरे थ्री फोर्थ प्रजातियां जो है वो लुप्त हो गई हमारे अर्थ के ऊपर से, जिसमें से डायनासोर भी थे। समझ गए? तो ऐसा वापस से ना हो उसके लिए दोस्तों ये डार्ट मिशन है जो कि करा गया था। अब चिंता की बात यह है कि कल को अगर इतना बड़ा एस्ट्रॉइड आता है और हमारे अर्थ की तरफ आता है तो क्या हम इतने सफिशिएंट है क्या कि इतने बड़े एस्ट्रॉइड के डायरेक्शन को बदल सके? ओके, तो सिंपल तरीका यही है कि उसके डायरेक्शन को बदलने के लिए आपको कोई न्यूक्लियर वेपन्स और इस तरीके की चीज़ें जो कि आपको भेजनी पड़ेगी ताकि स्पेस में ब्लास्ट करवा के उसके डायरेक्शन को चेंज कर सके। कुछ इस तरह की ऐसी चीज़ें हैं जो कि हो सकती है, लेकिन इतने बड़ा ऑपरेशन अभी तक हमने नहीं किया है। पता नहीं रियलिटी के अंदर कभी ऐसा होगा तो क्या होगा। ठीक है, तो 1989 के अंदर ऐसा हुआ था। वैसे हमारी अर्थ के ऊपर तो खैर आया नहीं है एस्ट्रॉइड, आते हैं तो बहुत छोटे छोटे कॉमेट्स आते हैं, लेकिन 1989 के अंदर दोस्तों एक पांच साढ़े पांच किलोमीटर डायमीटर वाला, साढ़े पांच किलोमीटर का डायमीटर का भी बहुत सफिशिएंट है हमारी अर्थ को खत्म करने के लिए। वो दोस्तों हमारी अर्थ के पास से गुजरा था, <laughs> समझ गए। ये लार्जेस्ट एस्ट्रॉइड है जो कि ऑब्जर्व किया गया 1989 के अंदर, इसका नाम था 4179।
ठीक है। और जो सबसे हमारे पास से गुजरा है, जो क्लोजेस्ट है, वो सिर्फ साढ़े सात हजार किलोमीटर के पास से गुजरा है। ये देखो नियर बाय साढ़े सात हजार किलो, किलोमीटर पास से क्लोजेस्ट एस्टेरॉइड जो कि हमारे अर्थ के बाजू में से निकला। 2022 के अंदर भी दोस्तों एक और एस्टेरॉइड आएगा जो कि नियर बाय एक किलोमीटर के आसपास का उसका डायमीटर होगा, वो भी हमारी अर्थ के पास से है जो कि गुजरेगा। रिसेंटली दोस्तों 7482 ये अभी क्या है, 18 जनवरी को हमारे अर्थ के पास से निकला है। 18 जनवरी गई है ना, तो ये एस्टेरॉइड हमारे अर्थ के पास से जो है अभी रिसेंटली निकला है। डायमीटर इसका भी एक किलोमीटर का था और उसको पोटेंशियली हजार्डियस बताया गया था नासा के द्वारा, यानी कि पोटेंशियली हजार्डियस है, है ना। बड़ी बात है जब हम लोग किसी को पोटेंशियली हजार्डियस जो है बताते हैं। ये सेकंड लार्जेस्ट एस्टेरॉइड था जो कि हमारी अर्थ के पास में से निकला 2018 के बाद में, ठीक है गाइस। इसका जो डिस्टेंस था वो फाइव लूनर डिस्टेंस था। फाइव लूनर डिस्टेंस का मतलब होता है एक मून और हमारे बीच में एक लूनर डिस्टेंस है, जो कि कितना है 3.84 लाख किलोमीटर का है ना। हाँ, तो उसको पांच कर दो, नियर बाय 15 लाख किलोमीटर के आसपास के जो है, ठीक है, हमारे अर्थ के पास में था। रिसेंटली डोंट लुक अप जो मूवी थी उसके अंदर भी यही था कि कैटास्ट्रॉफिक इवेंट है जो कि कॉमेट हमारे अर्थ के ऊपर आता है, उसकी वजह से बताया जाता है, ठीक है गाइज। और जो हमारे पास से गुजरा है मैंने आपको बता चुका हूं पांच किलोमीटर का गुजरा है। 2022 में 39 ऑब्जेक्ट है जो कि उम्मीद की जा रहे हैं कि हमारे अर्थ के पास में से निकलेंगे, जिसमें कॉमेट होंगे, एस्टेरॉइड होंगे, ठीक है, जिसका डिस्टेंस किसी का पांच एलडी होगा, किसी का दस एलडी होगा, इस तरीके से देखने को मिलेगा। समझ गए। ये देखिए कुछ इस तरीके से एस्टेरॉइड आया था और ये डायनासोर जो है प्रजाति ये पूरी गायब हो गई थी, है ना। ये देखिए इसको बोलते हैं चिकुलब क्रेटर, जो क्रेटर आके गिरा था ना 66 मिलियन ईयर पहले, उसके बारे में बात कर रहा हूं। ये मैक्सिको की कोस्ट पे आके गिरा था। ओके चलो, और आप देख सकते हो ये साइजेस है जो कि पिछले कई सालों के अंदर 19, 20, 21, अगर आप देखोगे 2021 के अंदर साइज जो है ना एस्टेरॉइड का वो बड़ा है कंपैरेटिवली जो हमारे अर्थ के पास से गुजरे हैं। तो ये साइजेस है जो कि बताया गया है। इसके अलावा बिगेस्ट में बात करें तो मैंने आपको बता ही दिया 5.4 किलोमीटर का 1989 के अंदर, 4179 टूटाटिस ये इसका नाम था। 2004 के अंदर हमारे अर्थ के पास से गुजरा था ये, इसका नाम है 91989 एसी। 2004 में लास्ट अप्रोच है जो कि हमें देखने को मिला था, ठीक है। अब ये नेक्स्ट टाइम जब आएगा ये 2069 के अंदर आएगा, 5 नवंबर 2069 में वापस से हमारे अर्थ के बाजू में से गुजरेगा। कितना पास गुजरेगा ये नहीं पता, लेकिन है बहुत बड़ा, 5 किलोमीटर का है यार, मतलब बहुत बड़ा है 5 किलोमीटर। ओके, इसके अलावा 3.8 किलोमीटर का 1981 में, 3.7 किलोमीटर 2006 में, एंड सो ऑन। आप देख सकते हैं काफी बड़े बड़े एस्टेरॉइड है जो कि पास से गुजरे हैं, है ना, मतलब बड़े बड़े हैं जो कि हमारे अर्थ के पास से गुजरे हैं। और सबसे क्लोज जो है ना वो है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं two point six point two metre का, छोटा ही था वैसे तो, लेकिन बहुत ही पास से गुजरा है, साढ़े सात हजार किलोमीटर पास से, है ना। एक 11 मीटर का था, एक 2.5 मीटर का, तो छोटे छोटे जो है वो हमारे अर्थ के पास से काफी गुजरते रहते हैं। मतलब 2022 के अंदर भी दोस्तों एक्सपेक्टेड है कि नियर बाय बीस बाईस नियर अर्थ ऑब्जेक्ट्स है जो कि हमारे अर्थ के पास से गुजरेंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे nine nine four P C I जो कि रिसेंटली गुजरा है उसके बारे में बताया गया, अट्ठारह जनवरी को ही हमारे पास से गुजरा है, ठीक है। वन पॉइंट टू माइल्स, दस लाख किलोमीटर, सोलह लाख किलोमीटर के आसपास मान लो उतना, ठीक है। और पांच गुना ज्यादा डिस्टेंस था हमारी अर्थ और मून के अगर देखा जाए तो, जिससे हमें कोई नुकसान है जो कि नहीं हुआ। सेवन फोर एट टू उसका नाम रखा गया है, ध्यान रखिएगा, ये पेपर में पूछेंगे आपसे। एक किलोमीटर से ज्यादा इसकी लेंथ थी और है ना, मतलब बुर्ज खलीफा जो है उससे भी ज्यादा थ्री फोर फाइव टू फीट का था ये, बुर्ज खलीफा से भी ज्यादा बड़ा था। तो डेफिनेटली अगर आ जाता तो काफी नुकसान है जो कि पहुंचता। वैसे ट्रैवलिंग स्पीड आप देख सकते हो, मतलब बहुत ही ज्यादा, forty five thousand miles per hour की स्पीड है। मतलब सोचिए कितनी तेजी से स्पीड आया था मतलब ये, ठीक है। तो पोटेंशियली हजार्डियस इसको बताया गया था, मतलब हमें तो बाद में बताया गया, जब गुजर जाता ना तब हमें जनता को पता लगता है कि हाँ ऐसा कुछ गुजर गया है। तो अगर कभी भविष्य में ऐसा हुआ ना तो हमें तो पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि साइंटिस्ट कम्युनिटी कभी बताएगी भी नहीं इस बारे में ऑब्वियसली, है ना, क्योंकि बता देंगे तो पहले ही लोग जो है पता नहीं क्या ही क्या ही ताम, पता नहीं ताम झाम करेंगे, मतलब दुनिया को सबको लगेगा हम मरने तो वाले हैं, काम वाम बंद करो, चिल करो, पार्टी करो, <laughs> गोवा पे जाके भीड़ लग जाएगी गोवा में। तो ये देखिए, ये आपका बुर्ज खलीफा है आठ सौ तीस मीटर का, उससे भी ज्यादा बड़ा था ये एस्टेरॉइड, ठीक है। चलो, और तो खैर कुछ खास इसके अंदर नहीं है, ठीक है। ये एक वीडियो भी है, लेकिन मैं वीडियो चलाऊंगा नहीं। कल मैंने वीडियो चलाया था तो उस पर स्ट्राइक आ गई थी। कल का वीडियो बहुत कम लोगों ने देखा है क्योंकि स्ट्राइक से वो गायब हो गया था वीडियो। देख लेना, अभी वापस आ गया है कल का वाला वीडियो जो था, है ना, बीबीसी ने स्ट्राइक मार दी थी तो, है ना। कल वाला वीडियो अवेलेबल है, देख लेना जिन लोगों को नहीं पता है। चलो ठीक है, आगे बात करते हैं। और इसको डिस्कवर किया गया फर्स्ट नाइनटीन नाइंटी सेवन के अंदर गोल्डस्टोन के द्वारा, ठीक है, ठीक है। जो पहले वाले एस्टेरॉइड के बारे में बात कर रहा हूं, है ना, पहले, बाकी तो कुछ खास इसके अंदर नहीं है, ठीक है। आगे बात करते हैं इंडियन एक्सप्रेस को लेकर। यहाँ पे जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, फाइव जी की वजह से दोस्तों काफी सारी फ्लाइट्स है जो कि कैंसिलेशन हो गई है। कल भी हमने पढ़ा था इसके बारे में, कल भी हमने डिटेल में देखा था कि काफी सारी कैंसिलेशन हो गई है, ठीक है। इसके अलावा हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वह है दोस्तों फर्स्ट वर्चुअल समिट जो कि इंडिया और साथ में सेंट्रल एशियन कंट्रीज के बीच में करवाया जाना है, ठीक है गाइस। तो अभी आपको मालूम है पांच सेंट्रल एशियन लीडर जो थे ना, पांच सेंट्रल एशियन कंट्रीज जो हैं, तो ये हमारे छब्बीस जनवरी पर आने वाले थे, लेकिन कोविड नाइनटीन की सिचुएशन की वजह से कैंसिल कर दिया गया। लेकिन हम लोग क्या कर रहे हैं कि कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान, पांचों देशों को हम लोग क्या कर रहे हैं, फर्स्ट वर्चुअल समिट है जो कि सत्ताईस जनवरी को करवा रहे हैं। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर ने दोस्तों यहाँ पे जानकारी दी है कि मोदी जी होस्ट करेंगे फर्स्ट मीटिंग जो कि इंडिया और सेंट्रल एशिया समिट के तौर पे पांच देश जो है यहाँ पे पार्टिसिपेट है जो कि करने वाले हैं। ओके गाइस, ये पहला एंगेजमेंट होगा इंडिया का और सेंट्रल एशियन कंट्रीज का। इससे पहले चौदह पंद्रह के टाइम पे मोदी जी पांचों देशों के चक्कर भी लगा के आए थे।
है ना, उस टाइम पे भी पांचों देशों में जाके आए थे। हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है क्योंकि पांच में से तीन देश तो देखो चाइना के साथ में कनेक्ट होते हैं ये, और तीन देश है जो कि अफगानिस्तान के साथ में कनेक्ट होते हैं। दोनों ही जगह हमारी सिचुएशन काफी टफ है, तो इसीलिए तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान, ये तीनों जो कंट्रीज है वो बॉर्डर शेयर करते हैं। नाम ध्यान रखिएगा, पेपर में सवाल बनेगा ज्योग्राफी का कि कौन सा देश जो है वो अफगानिस्तान के साथ में बॉर्डर शेयर करता है। मैं बता रहा हूं गारंटी के साथ सवाल बनेगा आपके पीसीएस और यूपीएससी का। तो ये अगले जो भी आपका एग्जाम आएगा, कोई भी स्टेट का आपका पीसीएस और यूपीएससी का प्रीलिम्स, उसमें ये सवाल बनेगा ही बनेगा। अफगानिस्तान की बॉर्डर से एक कंट्री है जो कि ज्योग्राफी का सवाल बना के आपसे पूछेंगे, तो क्या हो जाएगा? तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान, ये तीनों कंट्री जो कि अफगानिस्तान के साथ में शेयर करते हैं, जिसको तालिबान के द्वारा टेक ओवर है जो कि कर लिया गया था। ठीक है गाइस, चलिए, और इसके अलावा जो तीन कंट्रीज है वो चाइना के साथ में बॉर्डर शेयर करते हैं। कौन कौन से? कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और तजाकिस्तान। ठीक है, तो तजाकिस्तान अगर आप देखोगे तो <coughs> कॉमन है जो कि अफगानिस्तान और चाइना दोनों के साथ में जो है वो बॉर्डर शेयर कर रहा है। ओके गाइज, चलिए, तो ये वाली बात हो चुकी है। इसके अलावा ठीक है, ठीक है, यहां पे आप देख सकते हो ये चाइना है ना, ये आपका कजाकिस्तान हो गया, ये किर्गिस्तान और ये तजाकिस्तान। ओके, अब अगर आप तजाकिस्तान का देखोगे तो ये अफगानिस्तान के साथ में बॉर्डर शेयर कर रहा है और चाइना के साथ में भी कर रहा है। ठीक है, तो आपको याद करने का सिंपल तरीका है K U T K T, K U T K T, इस तरीके से आप इनकी बॉर्डर याद कर सकते हो। के से कजाकिस्तान, यू से उज्बेकिस्तान, टी से तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, फिर यहाँ पे किर्गिस्तान और तजाकिस्तान। तजाकिस्तान आपको याद करना जरूरी है इस एरिया में क्योंकि चाइना और अफगानिस्तान दोनों के साथ में इसकी बॉर्डर शेयर हो रही है। ठीक है, मैप अच्छे से दिख रहा है क्या? मैप एक तो दिखता होनी है डार्क कलर आते ही। चलो ठीक है गाइज, तो अब यहाँ पे थोड़े इतिहास के बारे में बात करें। ये जो सेंट्रल एशिया जो कंट्री वाला जो एरिया है, है ना, हाँ, के यू टी के टी, इस तरीके से याद कर लो, सिंपल तरीका बता रहा हूं। के यू टी के टी, इसमें जो टी है वो तजाकिस्तान है, जिसकी बॉर्डर चाइना के साथ में भी मिल रही है इस साइड, और इस साइड अफगानिस्तान के साथ में भी मिल रही है। ठीक है, ये किर्गिस्तान हो गया, कजाकिस्तान हो गया, उज्बेकिस्तान और ये तुर्कमेनिस्तान हो गया। सिंपल है, तो आपको इजीली दिक्कत नहीं आएगी याद करने में, बॉर्डर एरिया आपको याद करने में इशू नहीं आएगा, है ना, दोनों के बॉर्डर एरिया आप याद कर लोगे, सवाल बनेगा, फिर से बता रहा हूँ। चलिए ठीक है, तो यहाँ पे देखो, अगर मैं इस सेंट्रल एशियन कंट्रीज के बारे में बात करूँ ना, तो यहाँ पे नाइनटीन सेंचुरी के अंदर तो सोवियत यूनियन ने इसके ऊपर कब्जा कर लिया था और रशियंस और ये सब लोग हैं जो कि यहाँ पे जमा हो गए थे। लेकिन उससे पहले की बात करूं, प्री इस्लामिक और अर्ली इस्लामिक एरा, एक हज़ार साल पहले के बारे में बात करूं तो यहाँ पे ईरानियंस है जो कि दोस्तों रहा करते थे, ईस्टर्न ईरानियन जो कि कई सारी लैंग्वेजेस बोला करते थे, है ना। उसके बाद में यहाँ पे तुर्की के लोग आ गए, सेंट्रल एशिया जो है वो धीरे धीरे होमलैंड बन गया कजाक लोगों का, तुर्की लोगों का, उज्बेक के लोगों का। ओके, तो बहुत सारे एथनिक ग्रुप यहाँ पे आज भी देखने को मिलते हैं। धीरे धीरे दोस्तों लोगों ने क्या है, ईरानियन लैंग्वेज को रिप्लेस करना चालू कर दिया बाकी सारी लैंग्वेजेस से। ओके गाइस, और धीरे धीरे क्या हो गया, यहाँ पे ताजिक स्पोकन कंट्री जो लोग हैं, वो भी आपको तजाकिस्तान में देखने को मिले। उसके बाद नाइनटीन सेंचुरी आते आते यहाँ पे दोस्तों क्या कर दिया, रशियंस ने दोस्तों उसको कॉलोनाइज कर दिया, है ना, और ये यूएसएसआर का पार्ट, सोवियत यूनियन का पार्ट है जो कि ये बन गया, ठीक है गाइज। उसके बाद में 1991 के अंदर क्या हुआ, डिवीजन हुआ, सोवियत यूनियन टूट गया, तो 14 प्लस 1, 1 मतलब रशिया कंट्री बना, 14 कंट्रीज बने, उसमें से ये सारे कंट्रीज वापस से जो है अलग से फॉर्मेशन हुआ, ठीक है गाइज। आज के टाइम पे अगर आप देखोगे तो कजाकिस्तान सात मिलियन की पॉपुलेशन में रशियंस भी रहते हैं, यूक्रेनियन पचास पाँच लाख लोग रहते हैं, आज भी जर्मन्स। और जब 1950 के बाद में एक और इंपॉर्टेंट इवेंट ये हुआ कि जो भी ऐसे लोग थे ना जो माइग्रेंट थे यूरोपियन कंट्रीज के और मेन रशिया के, वो सारे माइग्रेंट का अड्डा बन गया था सेंट्रल एशिया। तो ये सारे लोग जो माइग्रेंट थे ना, जर्मन हो चाहे यूरोपियन हो, सारे के सारे यहाँ पे आके सेटल डाउन हो गए। यूरोपियन सेटलर्स यहाँ पे बहुत ज्यादा बन गए थे, जो कि कजाकिस्तान, रशियन, यूक्रेनियन, जर्मन्स, है ना, यहाँ तक कि कोरियंस भी दोस्तों यहाँ पे स्टालिन वाले टाइम के ऊपर देखने को मिले थे। तो इस तरीके से इस पूरे एरिया में पॉपुलेशन बढ़ती गई। आज के टाइम पे सेंट्रल एशिया की पॉपुलेशन सात करोड़ के आसपास है पांच कंट्रीज में, जिसमें से दो करोड़ के आसपास तो कजाकिस्तान में, किर्गिस्तान में सात लाख नब्बे लाख लोग रहते हैं, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान में साठ, उज्बेकिस्तान में नियर बाय पैंतीस मिलियन, ठीक है, साढ़े तीन करोड़ के आसपास देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये सारी पॉपुलेशन है। आगे बात करते हैं जो कि चलते हैं दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट न्यूज के ऊपर, जो कि हरियाणा और हिमाचल को लेकर है। हरियाणा और हिमाचल दोनों ने दोस्तों क्या किया है, एक एमओयू साइन किया है जिसके अंदर ये वापस से रिवाइव करेंगे हमारी सरस्वती रिवर को, ठीक है गाइस। सरस्वती रिवर जो है ये एशियंट रिवर है जो कि मानी जाती है। आपको मालूम है दोस्तों कि जब हमने इंडस वैली सिविलाइजेशन पढ़ा था, उसके बाद में हमने जब आर्यन एज पढ़ा था, आर्यन एज कब आती है? देखो हमारे इतिहास के अंदर, हमारे इतिहास आज क्या चल रहा है 2022। मैं पहले भी आपको जब मैंने हिस्ट्री पढ़ाई है तब मैंने आपको पहले ये टाइमलाइन के बारे में समझाया है कि 2022 साल पीछे जाओगे तो जीरो आ जाएगा, जिसको बर्थ ऑफ क्राइस्ट कहते हैं, birth of Christ, Jesus Christ, है ना। उसके पीछे आता है बीसी, बिफोर क्राइस्ट, और ये है AD, Anno Domini, after the birth of the Christ, ठीक है। अब बीसी में अगर आप पीछे जाओगे 2350 साल बीसी, यानी कि नियर बाय 4370 साल पीछे जाओगे तो हमारे यहां से शुरुआत होती है इंडस वैली सिविलाइजेशन से, जो कि कितने 1500 750 साल तक रहती है, है ना। वैसे खैर इसका टाइम पीरियड तो 1750 ही माना जाता है। 1750 के अंदर ये इंडस वैली सिविलाइजेशन खत्म हो गई थी, यानी कि कितना हुआ 250 तो ये 350 ये 600 साल के आसपास है जो कि ये रही। फिर 1500 से लेकर 500 बीसी तक 1000 साल तक दोस्तों आर्यन एज है जो कि रहे। ये आर्यंस लोग हैं जो कि हमारे देश में आए थे, जिन्होंने ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद ये सारी जो है वो लिखी थी, है ना। ऋग्वेद जो किताब लिखी हुई है ना, उसके अंदर उन्होंने अपनी लोकेशन भी डिफाइन कर रखी है। उन्होंने ये बता रखा है ऋग्वेद के अंदर 1500 एडी के बीसी के टाइम पे लिखी गई थी, यानी कि आज से 2000 साल और पंद्रह पैंतीस सौ साल के टाइम ड्यूरेशन मान लो, 3500 साल के आसपास जो है वो ऋग्वेद किताब लिखी गई थी। ओके, तो है ना। अब उस किताब में उन्होंने ये बोला था कि वो किस एरिया में रहते हैं, सप्त सिंधव एरिया में रहते हैं। यानी कि सप्त सिंधव का मतलब एक ऐसी जमीन जहां पे सात नदियां होती है। अब झेलम, चिनाब, रवि, ब्यास, सतलज, ये पांच तो हमको मालूम है, चलो घाघर भी मालूम है। अब सातवीं नदी हमें मिलती नहीं है क्योंकि आज के टाइम पे वो नदी एग्जिस्ट ही नहीं करती है और बहुत ही छोटा सा पार्ट है जो कि उसका एग्जिस्ट करता है, मेजर रिवर के तौर पे नहीं है जो इंडस आर्यंस के लोग बातों को वहां पे जस्टिफाई करे। तो सातवीं रिवर के बारे में जो हम लोग पूछते हैं, बात करते हैं, समझते हैं, जिसको वापस से रिवाइव करने की बात कर रहे हैं ना, ये सरस्वती रिवर है जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। समझ गए मेरी बात? तो सप्त सिंधव जो उनका एरिया था वो यही वाला एरिया था। उसी से फिर हमने हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो, इन सब के बारे में पता किया, इनकी हाँ वो करा, इनके बारे में आर्यंस लोग यहीं पे थे क्योंकि इंडस वैली तो पूरी खत्म हो गई थी फ्लड की वजह से, अर्थक्वेक की वजह से, है ना। तो उनके दो सौ ढाई सौ साल बाद ये लोग आ गए थे। तो अभी रिसेंटली दोनों ने एमओयू साइन किया और ये वापस से इसके ऊपर डैम भी बनाएंगे इस रिवर के ऊपर, ताकि इस रिवर के फ्लो को बढ़ाया जा सके और वापस से इसको रिवाइव किया जा सके। समझ गए? तो इसके ऊपर बजट भी 800 करोड़ रुपए का बजट भी जो है वो revival of the Saraswati river के लिए यहाँ पे घोषणा करी गई है। अगर आप देखोगे तो इसकी शुरुआत है ना, सरस्वती रिवर की शुरुआत इतिहास के हिसाब से उत्तराखंड के अंदर हर की दून वैली है, ग्लेशियर है गढ़वाल रीजन में, वहां से इसकी शुरुआत होती है। ठीक है गाइस, इसका जो मैप है वो देख सकते हो, ये पूरा का पूरा मैप है। 1500 किलोमीटर की ये हुआ करती थी, 5 मीटर डीप है जो कि ये हुआ करती थी। आज से 4000 साल पहले ही मतलब टेक्टोनिक शिफ्ट की वजह से ओके जो सप्लाई था रिवर का वो पानी का कट ऑफ हो गया और ये पूरी तरीके से जमीन में घुस के खत्म हो गई। ओके, स्टडी करी गई जब पता किया गया कि इसका जो ट्रैक था दोस्तों वो काफी लंबा था, जिसमें राजस्थान का काफी बड़ा एरिया था, हरियाणा का एरिया था, हिमाचल का एरिया था, उत्तराखंड का एरिया था, ये सारे के सारे स्टेट है जहां पे ये पंजाब हो गया, ये सारे के सारे स्टेट है जो कि इससे एसोसिएटेड थे। लास्ट में गुजरात में जाके रन ऑफ कच्चे वाले एरिया में जाके ये खत्म है जो कि हुआ करते थे। ठीक है, और इलाहाबाद वाले एरिया के अंदर ये नहीं थी, मतलब है ना, कई लोग इसको गंगा वाली साइड पे मानते हैं तो वो नहीं है, इस वाले एरिया के अंदर जो है सरस्वती देखने को मिलती है। समझ गए? आप देख सकते हो झेलम, चिनाब, रवि, ब्यास, सतलज, एक जो है यहाँ पे ये सरस्वती। ओके, आज के टाइम पे तो खैर ये पूरी की पूरी वजह से ड्राई हो चुकी है, घाघर है जो कि है, लेकिन ये वाली सरस्वती नहीं देखने को मिलती है। ये आपकी लूनी नदी भी है, है ना, ये पुष्कर वैली से स्टार्ट होती है, पुष्कर है ना, पुष्कर वैली से फिर हमारे रेगिस्तान में जाती है। बाकी तो आपको ये सब मालूम ही है। ठीक है, चलिए ओके, तो ऋग्वेद के अंदर जो है इसके बारे में सप्त सिंधव, सप्त सिंधु रिवर के अंदर है जो कि इसको मेंशन किया हुआ है, जहां पे इंडस को हम लोग सिंधु कहते हैं, सुतुद्री सतलज को, झेलम को विस्ता, विपाशा हम लोग ब्यास को, अस्कनी चिनाब को, परुश्री रवि को, और एक अपनी ये वाली हो गई। ठीक है गाइज, चलो और ठीक है, महाभारत के अंदर भी दोस्तों इसके बारे में बता रखा है, मेंशन किया हुआ है कि ये नदी काफी ड्राई अप हो गई थी, है ना। यानी कि महाभारत भी जो किताब लिखी हुई है वो भी दो ढाई हजार साल पहले की किताब लिखी हुई है, है ना। इस प्रोजेक्ट के बारे में बात करें तो जैसे कि मैंने आपको बताया, कैपेसिटी एक डैम का फॉर्मेशन किया जा रहा है हरियाणा के बॉर्डर पे हिमाचल के साथ में, ताकि क्या कर सके, वापस से इसको फ्लो को बढ़ाया जा सके। तो एक सोम रिवर का थोड़ा सा पोर्शन है उसको डाइवर्ट किया जाएगा डैम की तरफ और उसमें फ्लो को बढ़ाया जाएगा, समझ गए। तो थोड़ा सा एरिया में आपको देखने को मिलती है कि स्ट्रीम देखने को मिलती है, रिवर तो नहीं बोलेंगे, उसी को हम लोग रिवर बनाएंगे और उसको सरस्वती बोलेंगे, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, जो कि एक छोटी सी न्यूज थी बहुत ही, लेकिन इंपॉर्टेंट थी, जो कि सेबी को लेकर है। सेबी ने दोस्तों लॉन्च किया एक मोबाइल एप्लीकेशन जिसका नाम है <coughs> साथी, ताकि इन्वेस्टर्स की अवेयरनेस को क्रिएट किया जा सके। आपको आज को आपको मालूम है ना, बहुत सारे लोग जो है वो अंधाधुंध पैसा लगाते हैं किसी भी कंपनी के ऊपर, उसके बाद खो देते हैं। लोगों ने पेटीएम के बाईस सौ बाईस सौ के शेयर खरीद लिया, I don't know, मतलब कुछ पता ही नहीं है। तो क्या होता है, बहुत लोगों का पैसा जो है वो गायब हो जाता है। पेटीएम आ चुका है बारह सौ के ऊपर, ग्यारह सौ के ऊपर, है ना। तो इन्वेस्टर्स की अवेयरनेस को क्रिएट करने के लिए एक नई ऐप बनाई गई है सेबी के द्वारा, जिसका नाम है सारथी, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। सेबी की बात करें, 1988 में इसका फॉर्मेशन हुआ, मुंबई में हेडक्वार्टर है, साढ़े छह सौ सात सौ लोग काम करते हैं। अजय त्यागी इसके चेयरमैन है अभी right now, ministry of finance के अंडर में ये काम करती है। म्यूचुअल फंड्स हो गए, स्टॉक मार्केट हो गया, है ना, सिक्योरिटीज हो गई, ये सारा का सारा काम यही देखते हैं। आगे बात करते हैं जनसत्ता की। कल दोस्तों सवा तीन लाख केसेस देखने को मिले, है ना। और चलिए इसके अलावा तो कुछ खास और यहाँ पे नहीं है, चलो ठीक है। यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों जो कि है आ, क्रिकेटर को लेकर। टी ट्वेंटी के अंदर दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी के द्वारा एक टीम है जो कि घोषणा करी गई है, बेस्ट टीम जो बोलते हैं ना जिसको, टी ट्वेंटी की पुरुषों की और महिलाओं की। पुरुषों में तो कोई भी प्लेयर इंक्लूड नहीं किया गया है, लेकिन महिलाओं के अंदर दोस्तों कौन, यहाँ पे 25 साल की स्मृति मंधाना जो है ना, उनको इस टीम के अंदर शामिल है जो कि आईसीसी के अंदर किया गया है। इसके अलावा कोई भी और नहीं है। ये वाइस कैप्टन भी है और जबरदस्त बल्लेबाज है जो कि मानी जाती है, ओके, टी ट्वेंटी के। इसके अलावा कोई भी शामिल और नहीं किया गया है। चलिए आगे बात करते हैं जो कि है फ्लिपकार्ट की नई स्टार्टअप प्रोग्राम को लेकर। तो फ्लिपकार्ट ने भी दोस्तों क्या किया है, एक नया स्टार्टअप प्रोग्राम लॉन्च किया है ताकि वो भी क्या कर सके, आने वाली जो कंपनीज है ना उनके अंदर पैसा इन्वेस्ट करे, वो कंपनी भी बड़ी हो और ये जो है पैसा अर्न कर सके, और जो स्टार्टअप्स को जो है हेल्प करेगा ना उसको पूरा मेंटोरशिप, इन्वेस्टमेंट सब कुछ अवेलेबल करवाएगा, ठीक है गाइस। तो ये क्या करेगा, एक लीप अहेड नाम का प्रोग्राम है जो कि लॉन्च किया है, जिस स्टार्टअप को हेल्प करेगा। Under the leap programme Flipkart implement करेगा दो प्रोग्राम, है ना, एक तो एफ एल ए और एक F L I N, Flipkart leap innovation network और एक फ्लिपकार्ट लीप अहेड, ये दो प्रोग्राम है जो कि ये लॉन्च करेगा, ठीक है। फ्लिपकार्ट इन्वेस्ट करेगा जो कि कटिंग एज टेक्नोलॉजी के ऊपर काम कर रहे हैं, जो इनोवेशन के ऊपर काम कर रहे हैं, जो है ना टेक और प्रोडक्ट टीम जो है फ्लिपकार्ट के साथ में मिलकर अच्छे से काम कर सके। ओके, तो ऐसे स्टार्टअप जो कि किसी भी फील्ड के अंदर हो उनको सपोर्ट है जो कि फ्लिपकार्ट करेगा। ठीक है, तो आठ स्टार्टअप को अंडर दिस प्रोग्राम अभी 2021 में भी सेलेक्ट किया था। 16 वीक का इनका एक ट्रेनिंग प्रोग्राम है जो कि कंडक्ट किया जाएगा, one to one mentorship sessions होंगे और उनको मदद मिलेगी। बहुत अच्छी बात है, मतलब सारे जो बड़ी कंपनी है ना उनको इस तरीके से करना चाहिए। इससे क्या होगा, और कंपनी ग्रो करेगी, है ना। मेजरली एंटरप्रेन्योर्स को, फाउंडर्स को प्रॉब्लम प्रॉब्लम होती है कि कोई मेंटोर करने वाला नहीं होता, कोई बताने वाला नहीं होता कहाँ से इन्वेस्टमेंट लेना है, क्या करना है, किसके पास जाना है, है ना। तो ये बहुत बड़ी समस्या होती है। अगर जैसे कि आपके पास में फॉर एग्जाम्पल आप कोई स्टार्टअप कर रहे हैं, आपके पास में अच्छा कोई इनोवेशन है, कोई नया प्रोडक्ट आप लॉन्च कर रहे हैं, कोई अच्छी ऐसी फील्ड है जहाँ पे लोगों की प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर रहे हैं, है ना, तो आप क्या कर सकते हैं, आपके लिए सिंपल तरीका बताता हूँ मैं। आप लिंक्डइन के ऊपर जाओ, है ना, लिंक्डइन के ऊपर एक प्रोमो, एक उनका प्रीमियर होता है, लिंक्डइन प्रीमियर, है ना, वो खरीद लो, दस बारह हज़ार रुपये का साल भर का आता है। और आप अपनी हमेशा डेक बनानी होती है आपको एक, है ना, एक पूरी एक पीपीटी बनानी होती है, आप इस तरीके से समझ लो, जिसके अंदर आप पूरी डिटेल है जो कि लिखते हो आपके अपने स्टार्टअप के बारे में। और ऐसा नहीं होता कि लॉन्च करने से पहले आप पैसे मांगने पहुंच गए, नहीं मैं तो लॉन्च तो करूंगा अगले महीने, अभी से पैसे दो, ऐसा नहीं होता है। पहले आपको कोई भी कंपनी लॉन्च करके कुछ टाइम तक आपको प्रूव करना होता है कि यस, जिस प्रोजेक्ट को मैं लेके आया हूँ, मैं कर रहा हूँ ना, ये सक्सेसफुल है और इन्वेस्टर्स को पैसा बना के देगा। तो आपको कम से कम छः महीने तो खुद ही सस्टेन करके अपने नंबर्स दिखाने होते हैं ग्रोथ के, तब जाके फिर आप किसी इन्वेस्टर को पिच करो अपने लिंक्डइन अकाउंट से, जो भी आप बहुत सारे मिल जाएंगे, इंडियन एंजल नेटवर्क है, लेट्स वेंचर है, पचासों ऐसे नेटवर्क्स है मतलब जो कि इन्वेस्टर्स पैसा उन नेटवर्क में डालते हैं और नेटवर्क फिर स्टार्टअप में डालते हैं, समझ गए। इस तरीके से सीक्वा कैपिटल का नाम सुना होगा, ये सब जो है सॉफ्ट बैंक का नाम सुना होगा, ये सब यही काम करते हैं। ओके, तो वो भी चाहते हैं कि कोई अच्छे स्टार्टअप उनके पास आए, उनको वो फंड करें। प्रॉब्लम क्या होती है कि अवेयरनेस नहीं है, पता ही नहीं है करना क्या है, है ना, तो ये बहुत चैलेंजिंग होता है। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हो पाँच लाख यूएसडी तक का इन्वेस्टमेंट है जो कि ये लोग अवेलेबल करवा रहे हैं, ना। कस्टमाइज्ड करिकुलम जो है वो क्रिएट किए जाएंगे इंडस्ट्री के लिए <coughs> और उनको हेल्प करेंगे प्रोडक्ट डिजाइनिंग में। चलो ठीक है, आगे बात करते हैं। नेक्स्ट है जो कि अंटार्कटिका की आइस फिश को लेकर है। आइस फिश, यहाँ पे आपको फिश नजर आ रही है, ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट फिश है, ये आपको जो नजर आ रही है, है ना, ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है। क्यों? क्योंकि इनके अंदर ब्लड ही नहीं है। ब्लड मतलब हीमोग्लोबिन नहीं है, रेड ब्लड सेल्स नहीं है, इसकी वजह से बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है। ये ऑक्सीजन कैसे लेती है? ये अपने स्किन के थ्रू ऑक्सीजन लेती है, समझ गए। तो एक डीप सी साइंटिस्ट जो है ना, उन्होंने आइस फिश की बहुत सारी ब्रीडिंग कॉलोनीज जो है वो पता करी है अंटार्कटिका के वेडल सी के पास में। ठीक है गाइज, इनको जो नाम दिया गया है वो यहाँ पे नियो फेगाथो, फेगाथोपेसिस इनोहा नाम का एक साइंटिफिक नेम है जो कि दिया गया है। ओके गाइज, ये देखिए, ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है क्योंकि डू नॉट हैव आरबीसी, इनके पास हीमोग्लोबिन भी नहीं है। बहुत ही इवोल्यूशनरी अडॉप्शन है जो कि इन लोगों ने किया है अपना। और ऑक्सीजन जो है वो स्किन के थ्रू जो है ये लेती है, है ना। 90 मीटर से 200 मीटर की डेप्थ में जो है ये फिश आपको देखने को मिलती है। ओके, चलिए <clears throat> यहाँ पे वीडियो भी है लेकिन वीडियो नहीं देखेंगे <laughs> ठीक है, स्ट्राइक आ जाएगी। डेली दो दो दिन स्ट्राइक आना अच्छी बात नहीं है, कुछ दिनों बाद में वापस चलाएंगे वीडियो। चलिए ठीक है, है ना। और ये अपना वो भी बनाती है, नेस्ट भी बनाती है, इस तरीके से खड्डा करके नेस्ट बनाती है और उसके अंदर जो मेल होता है ना वो गार्ड करता है फिश, जो बाकी अंडे होते हैं उनको कई टाइम तक गार्ड करता है, क्लीन करता है। ओके, अपने जॉ से जो है उसको क्लीन रखने की कोशिश करता है। आज के टाइम पे 60 मिलियन एक्टिव नेस्ट है जो कि देखने को मिलते हैं अंटार्कटिका के आसपास। Okay, largest fish breeding colony जो है वो पूरी दुनिया में यहीं पर ही डिस्कवर है जो कि करी गई है। ठीक है गाइज, चलिए, और बहुत वार्म वाटर के अंदर है जो कि ये रहते हैं, पानी के डेप्थ में 20-30 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होता है ना, वहां पे ये आपको देखने को मिलते हैं। चलिए आगे बात करते हैं जो कि climate hazard and vulnerability atlas of India. तो हम, हमारे जो साइंटिस्ट है दोस्तों, उन्होंने रिसेंटली क्या किया है, एक एटलस बनाई है जिसमें हमने बताया कि हमारे देश के कौन सी जगह पे कौन सी क्लाइमेटिक कंडीशंस से नुकसान है जो कि हमें देखने को मिलता है। आपको मालूम है ना, हमारा देश जितना डाइवर्सिफाई है उतना हमारे यहाँ पे दोस्तों वल्नरेबिलिटी भी उतनी है क्लाइमेट की। एक तरफ गर्मी बहुत पड़ती है, एक तरफ पानी बहुत पड़ता है, एक तरफ हाँ, सर्दी बहुत पड़ती है। ओके, और दिल्ली विल्ली वाले एरिया में तो सारी चीज़ें एक साथ होती है, ठंड भी एक्सट्रीम पड़ेगी, गर्मी भी एक्सट्रीम पड़ेगी, बारिश भी एक्सट्रीम आएगी, है ना, तो और कब समस्या हो जाती है। तो सीआरएस क्या है, क्लाइमेट रिसर्च एंड सर्विस है, ये आईएमडी के अंडर में ही दोस्तों ऑपरेट करता है। इन्होंने ये देखिए इस तरीके से 14 जोन एक एटलस है जो कि बनाई है। कोल्ड वेव की प्रॉब्लम, हीट वेव की कहां पर है, ड्रॉट की कहां पर है, फ्लड की कहां पर है। तो अगर हम लोग इन सारे चीजों से काउंटर करने के लिए अगर हम, हम प्रिपेयर हो जाएं, प्रिपेयर करके रखें अपने आप को, तो क्या होगा, हमारे कंट्री में काफी लोगों की जान और हमारे इकोनॉमी दोनों को बचाया जा सकता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल साइक्लोन आने की सबसे बड़ी प्रॉब्लम कोस्टल एरियाज में होती है, तो वहाँ पे हमारी एनडीआरएफ की टीम प्रिपेयर्ड रहे, पहले से हमारे सैटेलाइट जो काम कर रहे हैं उनके ऊपर हम लोग एक्टिवली काम करें। तो ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि हो सकती है और हम लोग करते भी हैं ऐसी बातें। तो 14 ऐसे एक्सट्रीम वेदर पैटर्न जो है वो यहाँ पे आइडेंटिफाई है जो कि करे गए हैं। ओके, चलिए आईएमडी की बात करें तो वो अपना फाउंडेशन डे कब 14 जनवरी को मनाते हैं। आईएमडी दोस्तों बहुत ही पुराना डिपार्टमेंट है। ओके, और union minister of earth science Jitendra Singh ji के द्वारा इस मैप को, इस एटलस को जो है वो लॉन्च किया गया है। आईएमडी की शुरुआत 1875 के अंदर करी गई थी। ये हमारे यहाँ पे सिस्मोलॉजी, वेदर इवेंट ऑब्जर्वेशन करना है ना, वर्ल्ड के जो 6 रीजनल मेट्रोलॉजिकल सेंटर है उसमें से एक हमारा भी है जो कि वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट है। Okay guys, month wise hazardous level जो है ईच डिस्ट्रिक्ट का इसमें बताया जाएगा। 640 मैप बनाए गए हैं इसके अंदर कैटेगरी के हिसाब से, उन सबको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। इनफैक्ट हमारा आईएमडी डिपार्टमेंट जो है वो हमें इंडिया को ही नहीं आसपास के कंट्रीज को भी अलर्ट का काम करता है। ठीक है, आज के शॉर्ट्स की बात करें तो बंगाली थिएटर पर्सनैलिटी सोहेली मित्रा जी, उनकी मृत्यु हो गई रिसेंटली। इसके अलावा इंडिया होस्ट करेगा वुमेन फुटबॉल एशिया कप 2022 मुंबई, नवी मुंबई और पुणे के अंदर 20 जनवरी से ये इवेंट है जो कि होने वाला है। 12 टीमें इसमें पार्टिसिपेट करेगी। ओके, तो एशिया कप के अंदर भी हमारे फुटबॉल में टीमें अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाती है, तो होपफुली इस बार महिला और पुरुष, महिलाओं का टूर्नामेंट है। जापान ने लास्ट टाइम है जो कि इस टूर्नामेंट को जीता था। ओके, चलिए आगे बात करते हैं। इंडिया और जापान ने मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज है जो कि बे ऑफ बंगाल के अंदर हम लोग मिलकर कर रहे हैं, है ना। इसके अलावा department of promotion of industry and internal trade ने ऑर्गेनाइज किया है स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक 10 से लेकर 16 जनवरी के बीच में, startup India innovation week. Okay, ये आपको ध्यान रखना है। नई किताब आई है Bose the untold story of an inconvenient nationalist, किसके द्वारा? चंद्रा घोष के द्वारा। ठीक है गाइस, चंद्रचूर घोष है, उनके द्वारा इस किताब को लिखा गया है। दुबई ने ओपन किया अपना इन्फिनिटी ब्रिज ट्रैफिक के लिए, फर्स्ट टाइम आप देख सकते हैं ब्रिज है जो कि बनाया गया है, बहुत ही अमेजिंग ब्रिज रोड आपको देखने को मिलती है। यहाँ पे गाड़ियों की एवरेज स्पीड 120 के आसपास होती है, 100 तो मतलब बहुत ही धीरे जो गाड़ी चल रही है ना, इसका मतलब है वो 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे चल रही है। <laughs> दुबई की बात कर रहा हूँ, हमारे इंडिया के, हमारे इंडिया के मैं सोच लेना। चलिए ठीक है, और यहाँ पे एक गर्ल का मैसेज आया हुआ, सर मैरिड हूँ, यूपीएससी क्लियर करना चाहती हूँ, कैसे टाइम मैनेजमेंट करूँ सर? आ, देखो यार, जो भी प्रोफेशनल्स हैं या जो भी मैरिड लोग हैं, आ, अगर आप कोई कॉलेज में जाते हैं, अगर आप कोई जॉब पे जाते हैं, अगर आपको घर का काम करना होता है, तो आपके लिए प्रिपरेशन के लिए बेस्ट टाइम होता है मॉर्निंग टाइम। सुबह पाँच बजे से चार बजे से उठो और आठ नौ बजे तक की अपनी अच्छी प्रिपरेशन करो। इससे बेस्ट टाइम नहीं हो सकता कोई भी पढ़ाई करने के लिए। जो प्रोफेशनल्स लोग हैं या घर में जो काम करते हैं या जिनके पास में दिन में लेके शाम तक जो है एक फिक्स शेड्यूल होता है जिनका, तो सुबह मॉर्निंग वाला शेड्यूल उठाओ, उसके अंदर पढ़ाई करना स्टार्ट करो। ठीक है, चलिए एनडीआरएफ ने सेलिब्रेट किया सत्रहवां राइजिंग डे नाइनटीन ऑफ जनवरी को, नेशनल डिजास्टर रेस्पॉन्स फोर्स के बारे में बात कर रहे हैं। आज के दिन के इतिहास की बात करें, कल के दिन के मतलब, तो कल 19 जनवरी को 1931 को फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई लंदन के अंदर। बी आर अंबेडकर और सबके द्वारा जो है उसको अटेंड किया गया, गांधी जी नहीं गए। इंडिया पाकिस्तान ने एक्सेप्ट किया यूएन का मीडिएशन न्यूयॉर्क के अंदर 1948 में। 19 में बराक ओबामा यूएस प्रेसिडेंट बने, फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट 1981 के अंदर। ईरान ने हॉस्टेज क्राइसिस जो है वहां पे ऐड हो गया, कई सारे यूएस सिटीजन को रिलीज किया गया था दोस्तों एक साल के बाद में वहां के टेररिस्ट के द्वारा। इसके अलावा वोकैबुलरीज की बात करें द हिंदू की, स्ट्राइफ का मतलब होता है झगड़ा करना, ओके, आर्ग्यूमेंट, कंफ्लिक्ट, डिस्कॉर्ड अच्छा वर्ड है। ओके, नेक्स्ट है रेमिफिकेशन। रेमिफिकेशन का मतलब कंसिक्वेंसेज, कोई कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम होती है उसको कहते हैं, मतलब आउटकम जो होता है ना एक, उसको कहते हैं रेमिफिकेशन। मर्की का मतलब होता है जो चीज क्लियर नहीं होती है, वेग होती है, ऑब्सक्योर, एम्बिगुअस, ये अच्छे वर्ड हैं। इसके अलावा गश का मतलब होता है किसी चीज को इफेक्टिवली निकाल देना, एंथुजियाज्म हो गया, गुस्सा हो गया, एंगर हो गया, किसी भी चीज को, ठीक है। उसी तरीके से फॉस्टर का मतलब किसी चीज को एंकरेज करना, स्टिमुलेट करना। और चिंकली का मतलब होता है कि जब आप अनोइंग वे में, रूड वे में किसी को कुछ कहते हो, उसको कहते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए आज के फन फैक्ट के बारे में बात करें तो आज का फन फैक्ट है दोस्तों जो कि है दुनिया में सबसे लीस्ट विजिटेड कंट्री कौन सी है। पूरी दुनिया में ऐसा कोई ऐसा तो कोई देश होगा ना जहां पे सबसे कम टूरिस्ट जाते होंगे।
नहीं, आपको लगता होगा नॉर्थ कोरिया ऐसा है तो नॉर्थ कोरिया में ऐसा नहीं है। नॉर्थ कोरिया सबसे लीस्ट जो है विजिटेड प्लेस नहीं है, विजिटेड कंट्री नहीं है। जो ऐसा कंट्री है जो कि लीस्ट विजिटेड है वो है दोस्तों तुर्कमेनिस्तान। हमारे पांच सेंट्रल एशियन कंट्रीज में से एक तुर्कमेनिस्तान दोस्तों दुनिया का लीस्ट विजिटेड कंट्री है। यहाँ पे पिछले अगर 10 सालों की बात की जाए तो सिर्फ 9000 विजिटर टूरिस्ट ही है जो कि इस कंट्री के अंदर आए हैं। यहाँ पे टूरिस्ट देखने का मतलब है आम जनता ने कोई एलियन देख लिया हो, क्योंकि यहाँ पे टूरिस्ट नजर ही नहीं आते। क्यों? क्योंकि इनका वीजा सिस्टम बहुत ही मुश्किल भरा है। इनको वीजा ये लोग देते नहीं है, पता नहीं क्या है इनकी कंट्री में ऐसा जो दिखाना नहीं चाहते हैं <laughs> पता नहीं। ओके, तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि जगह की कमी है, वैसे क्या सत्तर परसेंट कंट्री डेजर्ट है और यहाँ पे जो उनकी कैपिटल है वहाँ पे भी आपको वाइट बिल्डिंग देखने को मिलेगी सिर्फ। लेकिन इंटरेस्टिंग ये है कि ये वीज़ा नहीं देते किसी को। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों, ये सब तो हमने कर ही लिया है। और ठीक है, इसके अलावा Unacademy के ऊपर आप कोई भी कोर्सेज ले सकते हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालना है, गोल सेलेक्ट करना है अपना। हो सकता है आप UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हो, पीसीएस कर रहे हो, सीए, कैट, यूजीसी, है ना, कोई आपका आईआईटी का एग्जाम है, जो भी एग्जाम है आप यहाँ पे सेलेक्ट करिए, प्लस पे जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन पे 12 या 24 मंथ, और यहाँ पे बी एच यू टेन आप लगा सकते हैं, आपको टेन परसेंट ऑफ और लेटेस्ट ऑफर्स मिल जाएंगे। एक बच्चे की एजुकेशन आप smile for society dot O R G की वेबसाइट पे जाके स्पॉन्सर चाइल्ड एजुकेशन पे जाके कर सकते हैं और वॉलंटियर भी बन सकते हैं अगर आप किसी भी शहर में रहते हैं तो। चलिए, इसके अलावा आज का पहला सवाल है, यूरोपीय संसद के नए प्रमुख के रूप में किसे चुना गया है? कल हमने पढ़ा था इसके बारे में। एनडीआरएफ राइजिंग डे कितनी तारीख को मनाते हैं? नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स का फॉर्मेशन कौन से साल में हुआ? फर्स्ट टाइम <clears throat> पिछली बार कब भारत में 2021 से पहले गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में कोई विदेशी राष्ट्राध्यक्ष नहीं था? बिरजू महाराज जी दोस्तों जिनके रिसेंटली डेथ हो गई, कौन से डांस स्टाइल से संबंधित थे? तो ये था आज का आपका सेशन दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आया होगा। मिलेंगे वापस चार बजे वाले Unacademy के ऊपर स्पेशल क्लास में। Okay guys, thank you everyone, good bye.